लोग कह रहे हैं कि Black Adam just saved the DCU मगर इस बात में कितनी सच चाही है I mean अपने रॉग भाईया Superman को वापस ले आए उससे बड़ी बात क्या होगी लेकिन हम सब ये बात जानते हैं कि मामला बस यहीं खतम नहीं हो जाता Majority of DCU fans अभी भी Zack Snyder fans है जिनमें उनकी भी कोई गलती नहीं है Zack Snyder के अलाबा वेहने बदस के पास वो social impact create करने के लिए और कोई चीज थी भी नहीं साल में एक दुएड धाई movies ही निकालते थे Marvel के comparison में और ये भी बात अपन जानते हैं कि Hollywood का भी movie culture बहुत ही corporate है इंडियन्स की तरह नहीं है कि भाई कुछ families उसे control करती है और जब इसी information के साथ आपन को बता चलता है कि Hollywood को top actor को भी 6 साल लग गए अपनी इस call को approve करने के लिए तो भाई हम और तुम होती ही कौन है बोलने वाले I'm gonna say that again 6 years we first started talking about this and they kept saying no now that leadership isn't there anymore because we usher in a new era in the DC universe and we usher out an old era in the DC universe too this is a great start मैं अभी भी बहुत जादा खुश नहीं होना चाहता क्योंकि अभी बहुत ही जादा इंतजार करना भी है Ben Johnson ने DCU को सेफ किया या नहीं किया मगर हाँ शुरुवात तो इनी से हुई है जो कि अब अपना 2023 से तुम भूली जाओ कि असली Superman, Batman और Wonder Woman कुछ देखने को मिलेंगे क्योंकि अगले साल It feels like कि Zazz Law पुराने DCU का सारा माल डंप कर रहे है क्योंकि दूर से देखने में तो यही मैसूस हो रहा है क्योंकि अब उन्होंने जैसे बताया कि उन्होंने DC का अपने Agnia Studio बना दिया है तो भाई इसे तो खाली करना ही पड़ेगा जो कि ऐसा करते हुए आज तक पूरे DC की हिस्ट्री में कभी ऐसा नहीं हुआ कि उन्होंने एक साल में हमें कभी चार पिक्चरे दी हूँ जिसको पता नहीं फैन्स के लिए कंपंसेशन कह सकते हो या फिर माल डंप करना ही मान सकते हो क्योंकि 2023 में हमें Shazam 2, Flash, Blue Beetle, Aquaman 2 सब देखने को मिलना है कि भाई Master Plan की Outline बन चुकी है पस उस लगाम को पकड़ने वाला कोई एक अच्छी लीडरशिप चाहीए क्योंकि DCU को सट अप करना कोई बहुत बड़ा Rocket Science नहीं है क्योंकि अब चीज़े फिर से फ्रेश स्टार्ट करनी है Justice League की Basic Members को ही देख लो और पिक्चर बनाना शुरू जो कि मैं अभी को ही नहीं बोलेगा कि भाई अपी ही Dark Side को टिड्यूस करने भाई important बात है उसके अलाव भी वाकि सारे characters है लेकिन हाँ धीरे धीरे शुरू किया जा सकता है वही बहुत ही अच्छे तरीके जिसके लिए अपने इसके पिछली वाली वीडियो मेंने concern भी दिखाए थी कि अगर रॉक DCU को save कर रहे है या फिर सभाल रहे है तो कहीं DCU वही ना handle करने लग जाए जिसका thankfully answer उन्होंने अपने इस Black Adam के press tour में ही दे दिया कि भी DCU को सम्हालने तो वाले की जिम्मेदारी नहीं लेने वाले मगर as a advisor की तोर पे जरूर available होंगे और शामिल भी होना चाहेंगे जिससे एक sort of upon की misconception भी दूर हो जाती है कि DCU Black Adam universe नहीं बनने वाला कि अब ये समझ में आ रहा है कि भाई वो अपनी कहानी के लिए committed है मगर probably DC में अपनी जगां भी जानते है मगर of course भाई power किसको नहीं पसंद है अगर नए DCU को खड़े रखने की जिम्मेदारी Black Adam के उपर आ जाती है ठीक जैसा MCU में Iron Man है अपना तो involved होने से रोख ही कौन रहा है इसे लेकिन गुरू इसी के साथ साथ अपन सब ये बात भी देखने के लिए तयार हो जाएं तो जो toxic fandom का एक नया रूप भी अपन को देखने को मिलेगा ये for sure तुम्हें सुनने को मिलेगा कि यार पुरानी वाली बात नहीं है colors इतने क्यों दिखा दिये it's fucking disrespectful all sorts of things आजाएंगी जो कि ये बात तुम और मैं हम सब जानते हैं कि DC उ अपना DC को लेकर एक बहुत ही बड़ा tonal shift लेगा वे 100% यार जैक स्नाइडर के तरड़ डार्क नहीं होने वाले और वो जी इंटरनेट के अपने डार्क पसंद लोग है वो अपना काम करेंगे खैर जैक स्नाइडर के लिए मेरे दिल में कोई दो सवाल नहीं है मैं अभी भी उनका बहुत ही बड़ा fan हूँ किसी भी कोई तुम्हें आसान करने की जरूबत नहीं है मगर थोड़ा इस पे भी ये जरूर सोचना कि DC जैक स्नाइडर के बिना भी बहुत कुछ है इसके बारे में तुम अपने उपीनियंस मुझे कमेंट से जरूर बताना अब भाई Black Adam में Superman के दिखने के ऊपर अगर आपको और सारी information चाहिए तो आप मेरी स्वारी वीडियो को जरूर देखना तो मैं सारी information मिल जाएंगी मगर तब तक के लिए देखते रहिए PJ Explained